सपा सुप्रीमो अकलेश यादव आज आयोध्या पहुंचे जहाँ एक बाग में इंडिया घडवन्दन समर्थित सपा प्रत्याशी आफधेश प्रिसात के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया यहाँ कलेश यादव ने कहा कि आयोध्या सौहार्थ की राजधानी बने आयोध्या से संदेश सकरात्मक राजनीती का जाए आयोध्या का संदेश मिली जुली संस्कृति का है एक दूसरे के प्रती प्रेम बढ़े और ऐसा वातावरन बने जिसमें कहीं भै की जगा ना हो ले काम करेंगे आयोध्या सौहार्थ की राजधारी बने आयोध्या से संदेश सकरात्मक राजनीत का जाए आयोध्या का संदेश मिली जुली संस्कृति का है एक दूसरे के प्रती प्रेम बढ़े और ऐसा वातावर बने जिसमें कहीं भै की लेकिन भाती जंता पार्टी ने लगातार नकारात्मग राजधीत से है का माहौल जानाने का माहौल प्यादा किया मुझे उम्मीद है आयोध्या के वैसी इस बार अपने सबसे पुराने नेता आजनी अब्देश प्राजी को चुन करके आयोध्या की विकास को और उचाइ लेकिन लेकिन अब्देश प्राजबाने चूट गोल करके जिस उचाई तक पहुँची थी अब वो ध़लान पर आ गए है और नीशे जाते जा रहे है उनका काउंट्राम शिरू हो गया है जनता उनकी कहां